बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to premium virtual learning. आज हमारा जनरल मैथमेटिक्स का लेक्चर नंबर सिक्स है। कुछ रीज़न की वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी कल और परसों, तो आज कोशिश कर रही हूँ कि जल्दी से मैं लेक्चर बना दूँ आप लोगों के लिए। ठीक है, तो हम आज की जो टॉपिक है उसमें आता है हमारे पास टाइप ऑफ फंक्शंस। ठीक है, फंक्शन की कितनी टाइप्स हैं। एक हमारे पास होता है composite function, एक inverse function और एक होता है quadratic फंक्शंस। ठीक है, इस लेक्चर में हम इन दोनों की बात करेंगे, ये नेक्स्ट लेक्चर में आएगा। ठीक है, तो अब हम composite function की बात करते हैं। composite function कैसे बनते हैं? जब दो function को मिलाकर हम कुछ बनते हैं। ठीक है, सिंपल तो function होता है एक्स का हो जाए कि x is equal to this, y is equal to this, लेकिन अगर एक्स और वाई दोनों एक ही function में हों तो वो composite function कहलाता है। ठीक है, अच्छा, composite function को हम कैसे डिनोट करते हैं? एफ ऑफ जी, मतलब दो function है एफ और ये जो छोटा सा ओ है तो इसको ऑफ कहेंगे, और जी मतलब composite function को ऐसे हम पढ़ेंगे। ठीक है, f of g, f zero g ये इस तरह ही पढ़ेंगे, हम बोलेंगे एफ ऑफ जी। अब हम एग्जाम्पल करते हैं। कंसिडर टू function, एक function है हमारे पास एफ ऑफ एक्स, ठीक है, मतलब एफ है ना तो पहले एफ का function is equal to three x plus two and y g का function, जी ऑफ एक्स क्या होगा हमारे पास? एक्स स्क्वायर, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो आपके पास एक function एफ होगा और एक जी होगा। ठीक है, एफ ऑफ जी है तो एफ ऑफ जी होगा, वाई ऑफ एक्स भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन आप लोगों के पास दो function यही होंगे कि एक function ये है और दूसरा function ये है। अब हमने एफ ऑफ जी करना है तो हम क्या करेंगे, एफ ऑफ जी लिखेंगे is equal to f of g का क्या मतलब, एफ ऑफ जी का मतलब एफ में क्या है, जी ऑफ एक्स है, मतलब जी का function है, एफ ऑफ जी है तो मतलब f of g of x. ठीक है, इसको इस तरह लिखेंगे, खोल कर जब लिखेंगे। ठीक है, अब देखें आप लोग, तो हम इसमें क्या करेंगे, एफ वैसे का वैसे ही रहेगा, जी ऑफ एक्स की जगह हम जी ऑफ एक्स की वैल्यू लिख लेंगे <clears throat> जो हमारे पास है two x, two sorry x square. तो एफ हमारे पास जी ऑफ एक्स की जगह क्या आ गया, एक्स स्क्वायर आ गया। ठीक है, अब हमारे पास एफ ऑफ एक्स है ना, तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या है, थ्री एक्स प्लस टू। तो हम क्या करेंगे, थ्री और एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, यहाँ एक्स है ना, तो यहाँ पर एक्स हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर है, तो हमने एक्स स्क्वायर लगा दिया, प्लस टू वैसे का वैसे। ठीक है, तो ये हमारे पास एफ ऑफ जी का आंसर आ गया। अगर हमें आप कहा गया हो कि जी ऑफ एक्स करें तो उसका आंसर भी देखते हैं हम क्या आता है। अब देखें, जी ऑफ एक्स मतलब जी बाहर होगा और अंदर क्या होगा, एफ ऑफ एक्स होगा। ठीक है, function होगा एफ का, जी वैसे का वैसे ही, और एफ ऑफ एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, जो क्वेश्चन में हमें एफ ऑफ एक्स दिया गया है वो लिख लिया। अब हमने क्या करना है, g is equal to g मतलब जी के साथ एफ ऑफ एक्स हमारे पास था थ्री एक्स प्लस टू। अब हमारे पास जी ऑफ एक्स क्या है, जी ऑफ एक्स देखें तो हमारे पास एक्स स्क्वायर है, तो एक्स हमारे पास यहाँ पर क्या आ रहा है, ये वाला function आ रहा है ना, देखें एक्स ये function है, तो हमने क्या कर दिया, एक्स के ऊपर स्क्वायर लगा दिया, क्योंकि जी ऑफ एक्स पे क्या था हमारे पास, एक्स का स्क्वायर था, तो इसलिए हमने जी ऑफ एक्स की जगह स्क्वायर लगा दिया। ठीक है, अब देखिए तो जी ऑफ एक्स का आंसर हमारे पास ये आता है और एफ ऑफ एक्स का आंसर हमारे पास ये आता है, तो ऐसा पॉसिबल है कि दोनों के आंसर डिफरेंट आए। ठीक है, ये ना हो कि आप लोग कहें कि आंसर अलग आए, दोनों के डिफरेंट है तो ये गलत हुआ है। गलत नहीं हुआ, ये सही है, हम लोगों के आंसर डिफरेंट आ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर हमारे पास वैल्यू अलग है, यहाँ पर अलग है, तो यहाँ पर हम अलग चीज़ करेंगे, यहाँ पर अलग चीज़ करेंगे, ठीक है। तो ये इसका आंसर। एक और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, उससे आप लोगों का जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब देखिए तो हमारे पास दो function है, एक है एफ ऑफ एक्स, तो हमारे पास under root four minus x square है, और दूसरा function है g of x is equal to three minus x का अंडर रूट। अब हमने फाइंड क्या करना है, एफ ऑफ जी। तो एफ ऑफ जी का मतलब एफ बाहर और जी का क्या मतलब जी ऑफ एक्स अंदर, ठीक है। अब एफ वैसे का वैसे ही और जी ऑफ एक्स की जगह हमने जी ऑफ एक्स की वैल्यू लिखनी है जो कि हमारे पास है under root three minus x, वो लगा दी। अब हमने एफ ऑफ ये करना है ना, एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या है, एफ ऑफ एक्स हमारे पास है फोर माइनस एक्स स्क्वायर, तो हमने फोर लिख दिया और एक्स की जगह क्या लिख दिया हमने थ्री एक्स, ये तो हमारे पास एक्स आ गया ना, देखिए ये एक्स की वैल्यू है ना, तो एक्स यहाँ पर क्या है, एक्स स्क्वायर है ना, तो हमने यहाँ पर एक्स की वैल्यू के ऊपर स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। अब हमने इसको सॉल्व करना है तो देखिए यहाँ पर ये स्क्वायर और ये अंडर रूट, अंदर जो अंडर रूट है एक्स माइनस थ्री का अंडर रूट वो आपस में कट गए, तो हमारे पास आया four minus three minus x, ये तीनों वैल्यू बाय। अब फोर में से थ्री चला गया तो वन और माइनस माइनस प्लस, तो प्लस एक्स अंडर रूट, ठीक है। समझ आ गई। अगर किसी चीज़ की कन्फ्यूजन हो तो आप लोग कमेंट में ज़रूर पूछें, मैं आप लोगों को डिटेल में समझाऊंगी, ठीक है। आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर करूँगी। मैंने अपनी तरफ से तो डिटेल में समझा दिए कि कौन सी चीज़ कहाँ से आई है। पहले जी ऑफ एक्स की वैल्यू डाली जो हमारे पास है, फिर हमने एफ ऑफ एक्स का काम किया। एफ ऑफ एक्स क्या कहता है कि एफ ऑफ एक्स में हमारे पास एक्स के ऊपर स्क्वायर है तो हमने वो डाल दिया, फिर कटिंग की और उसको सिंप्लीफाई किया, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट आता है जो हमने स्टार्ट में पढ़ा है, कंपोजिट है और दूसरा inverse function है, तो हम inverse function देखते हैं। inverse function ज़रा ट्रिकी है, लेकिन इसके स्टेप अगर आप लोग याद रख लेंगे तो ये आप लोगों से बिल्कुल नहीं भूलेगा, ठीक है। अब हमारे पास एक function है f of x is equal to five x minus two divide by three. अब फाइंड क्या करना है, इनवर्स। तो इनवर्स कैसे होता है, माइनस वन ऊपर लगाया होता है, तो इसका मतलब होता है इनवर्स, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इनवर्स फाइंड करने के लिए हम पहले क्या करते हैं, जो हमारे पास क्वेश्चन दिया गया होता है ना उसको हमने वाई के इक्वल करना होता है, क्योंकि यहाँ पर तो हमारे पास ये एक्स के इक्वल है ना, एफ ऑफ एक्स है, लेकिन इनवर्स मतलब इसका उल्टा, तो एक्स का उल्टा हम वाई लेंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या आता है यहाँ पर, y is equal to f of x, मतलब हमने इसको इसकी जगह ले लिया। तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या है, फाइव एक्स माइनस टू है ना, तो वाई किसके इक्वल हो गया, इसके इक्वल हो गया। अब दूसरा स्टेप क्या है, पहले तो हमने वाई को इक्वल किया, दूसरा हमने स्वैप किया, एक्स की जगह वाई और वाई की जगह एक्स लगाएंगे। अब हमारे पास देखें तो यहाँ पर वाई है ना, तो यहाँ पर हमने एक्स लगा दिया, और यहाँ पर एक्स है तो हमने यहाँ पर वाई लगा दिया, एक दूसरे की वैल्यू चेंज कर दी। अब हमने वैल्यू चेंज कर ली तो नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे वाई को। एक्स तो है ना, मतलब एक्स इसकी इक्वल आ गया, लेकिन हमने सॉल्व क्या करना है वाई को, तो बाकी सारी चीज़ें दूसरी साइड पर लेके जाएंगे।
स्टेप क्या है, सॉल्व फॉर वाई। तो हमने क्या कर लिया, थ्री एक्स कर लिया, नीचे था ना यहाँ पर थ्री था तो ये थ्री उधर चला गया तो थ्री एक्स हो गया, और यहाँ पर क्या रह गया, फाइव वाई माइनस टू रह गया। अब हमारे पास यहाँ पर माइनस टू एक्स्ट्रा है तो उधर जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, तो थ्री एक्स प्लस टू हो गया और इधर इक्वल टू फाइव वाई हो गया। अब फाइव एक्स्ट्रा है तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है तो उधर जाके डिवाइड होगा, तो हमने ये यहाँ पर लिख दिया इज इक्वल टू वाई, मतलब वाई की वैल्यू क्या आई है, three x plus two by five आई है। अब हमारे पास ये एक्स की वैल्यू हमने निकाली, हमारे पास क्वेश्चन में थी एफ ऑफ एक्स था ना, हमने वाई की वैल्यू निकाल ली। अब वाई क्या था, एक्स का इन्वर्स था ना, तो हम क्या करेंगे, वाई इज इक्वल टू क्या है, इन्वर्स था एफ का इन्वर्स था, तो हमने क्या लगा दिया, एफ ऑफ इन्वर्स किसके इक्वल है, इस वैल्यू के इक्वल, क्योंकि हमने तो एफ ऑफ इन्वर्स फाइंड करना है, तो ये वैल्यू जो हमारे पास वाई की आई है ये किसकी इन्वर्स की है ना, तो हमने क्या लिख लिया, एफ का इन्वर्स क्या है, three x plus two. Question में हमारे पास देखें तो क्या था, क्वेश्चन में था हमारे पास five x minus two divide by three था, ये हमारे पास एक्स की वैल्यू थी, तो इसका इन्वर्स फिर क्या हो गया, ये उल्टा हो गया। ऐसे आप लोग नहीं करेंगे कि इसको ऊपर ले जाएंगे और इसका साइन चेंज वो गलत हो जाएगा, क्योंकि हर दफ़ा एक तरह का क्वेश्चन नहीं आता। तो आप लोगों ने ये करना है, थ्री स्टेप्स हैं। पहले हम क्या करेंगे, एक्स को वाई को इक्वल करेंगे क्वेश्चन के, सेकंड हम स्वैप करेंगे एक्स की जगह वाई और वाई की जगह एक्स, फिर हमने वाई को सॉल्व करना है, वाई को सॉल्व करेंगे और एंड पर जो वैल्यू आएगी वो इन्वर्स होगा, उसको हम कह देंगे कि ये एफ ऑफ इन्वर्स है, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आए आपने इसी तरह सॉल्व करना है, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी। किसी पॉइंट की समझ ना आए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछें, मैं आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर करूँगी। और यहाँ पर आज का लेक्चर ख़त्म होता है। मैं और भी एग्जांपल्स करवा देती लेकिन वीडियो लेंथी हो जाती है, इसलिए मैंने बस आप लोगों का माइंड क्लियर कर दिया। जो भी क्वेश्चन हो आप अपने एग्जाम्पल के लिए और भी क्वेश्चन ट्राई करते जाएँ। अगर किसी में किसी चीज़ की <clears throat> कन्फ्यूजन हो तो मुझसे पूछें, मैं आप लोगों को समझा दूँगी, ठीक है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।